Hello everyone, welcome to Scoreplus. This is Shailendra Pandey, your physics educator. प्यारे बच्चों, हम लोगों ने Electricity चैप्टर स्टार्ट किया था। मैंने काफी सारी चीजें आपको इस चैप्टर में पढ़ा दी हैं। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं कि हमारे घर में जो कनेक्शन होता है, घर में जो एसी, पंखा, कूलर, फैन या कोई भी टीवी, कोई भी मोबाइल, जो भी आप कनेक्ट कर रहे हो, वो सब किस कॉम्बिनेशन में कनेक्टेड होता है। सीरीज में एंड टू एंड कनेक्टेड होता है या पैरेलल कॉम्बिनेशन में होता है। आइए इस चीज को देखते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप सबको बताना चाहूंगा, हमारे घर में जितनी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस कनेक्टेड हैं, they all are connected in parallel. अब मैटर यह है कि सर जी पैरेलल क्यों, पैरेलल में ऐसा क्या है सर कि आपने पैरेलल में कनेक्ट कराया? तो बेटा series circuit में अगर आप कनेक्ट करते तो series circuit के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, और जो सीरीज में कमियां हैं वही पैरेलल में खूबियां हैं, है ना। तो यहां पर मामला गड़बड़ था, वहां पे वही सारा मामला अच्छा था। तो यार पैरेलल में हमें चीजों को कंबाइन करना पड़ा, कनेक्ट करना पड़ा। आइए समझते हैं कि अगर मैं सीरीज में कनेक्ट करा देता तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें क्या-क्या कमियां आ जाती, क्या-क्या गड़बड़ हो जाता, क्या-क्या लोचा आ जाता। तो पहला लोचा ये होता कि if one electrical appliance stops working due to some error, कोई भी कारण हो सकता है, अगर कोई एक चीज चलना बंद कर देती तो सब चलना बंद कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो सब एंड टू एंड जुड़े होते। मतलब मान लो ये बल्ब है, ठीक, बल्ब से ही कनेक्टेड ये आपका मान लो फैन होता, ठीक, फैन से ही कनेक्टेड आपका एसी होता, उसी से कनेक्टेड आपका टीवी होता, सारे अगर एक साथ सीरीज में कनेक्टेड हैं तो मेरे प्यारे बच्चों अगर फैन मान लो काम नहीं कर रहा, फैन में कुछ खराबी आ गई, तो इसका मतलब इधर से जो करंट आएगा फैन उसको पास होने नहीं देगा। अब सर्किट ही ओपन हो गया, अगर सर्किट ओपन हो गया तो एसी टीवी तक तो करंट पहुंचा ही नहीं है। और मेरे प्यारे बच्चों अगर वहां तक करंट नहीं पहुंचा तो भाई साहब एसी और टीवी भी काम करना बंद कर देगा, बल्ब भी तुम्हारा काम करना बंद कर देगा, कोई काम नहीं करेगा। कोई एक भी डिवाइस खराब हुआ तो पूरा का पूरा सर्किट मेरे प्यारे बच्चों बंद हो जाएगा। इसलिए हम लोग सीरीज को प्रिफर नहीं करते हैं। So in series circuit if one electrical appliance stops working due to some defect, then all other appliances also stop working because whole circuit is broken. क्योंकि पूरा का पूरा सर्किट जो है आपका वो ब्रोकन हो गया, टूट गया, है ना। ये सबसे पहला इसमें प्रॉब्लम है। दूसरा ये है कि series circuit में केवल एक स्विच होगा, एक स्विच ऑन किया पूरे घर में जितनी चीजें हैं सब चलना शुरू भाई साहब, है ना। जितने बल्ब हैं सब जल गए, जितनी लाइटें हैं, जितना एसी है, जितना कूलर है, जितने पंखे हैं, जितनी टीवी है, सब चलने लगेगा एक साथ। तो क्या आप एक ही समय पे सारी चीजें चलाना चाहते हो? नहीं भाई, हमारा मन होगा एसी चल रहा, कमरा चिल्ड है, हम पंखा क्यों चलाएंगे? नहीं चलाएंगे।
कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अब पता चला जैसे ही ऑन किया वो सब जल गया, सब चलने लगा। तो बेटा एनर्जी का भी वेस्टेज होगा, शॉर्ट सर्किटिंग के भी चांसेस बढ़ सकते हैं क्योंकि लोड बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, है ना। तो इसलिए भी हम सीरीज को प्रेफर नहीं करते हैं। So in series circuit all the electrical appliances have only one switch due to which they can not be turned on और ऑफ सेपरेटली। केवल एक स्विच है, एक ही साथ सब स्टार्ट हो जाएगा और एक ही साथ सब बंद भी हो जाएगा। पता चला आपको बंद करना था फैन, आपने ऑफ किया, सब बंद हो गया, अंधेरा हो गया एकदम। तो भाई साहब ये तो फिर सिस्टम अच्छा नहीं है, है ना। In series circuit appliances do not get same voltage. मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया था सीरीज में करंट सेम होता है लेकिन वोल्टेज सेम नहीं होता है, वोल्टेज डिवाइड हो जाता है। और इंडिया में हर एक जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस होता है वो 220 वोल्ट पर डिजाइन किया जाता है, मतलब हमें हर एक अप्लायंस को 220 वोल्ट देना है। और अगर आप सीरीज में जोड़ोगे, मान लो टीवी है, ये मान लो यहाँ एसी है, ये यहाँ रेफ्रिजरेटर है, अब आपने उसको सीरीज में जोड़ दिया तो टोटल 220 वोल्ट है भाई साहब। 100 वोल्ट इसने ले लिया, 50 इसने ले लिया, बचा हुआ इसने ले लिया, किसी को भी 220 वोल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि सीरीज में वोल्टेज डिवाइड होता है as that of the power supply line, because voltage is shared by the appliances. Voltage जो है वो शेयर हो जाएगा सब में, किसी को भी 220 नहीं मिलेगा, सब में डिवाइड हो जाएगा। तीसरा मैटर बेटा ये है कि अगर आपने सीरीज में कनेक्ट किया है तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का फार्मूला होता है R बराबर R1 plus R2। Series में कनेक्ट करोगे तो जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा, ध्यान से देखो, ये जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो R1 से भी बड़ा होगा और R2 से भी बड़ा होगा। ये बात मैंने पिछले लेक्चर में बताई थी, याद करो भाई साहब, है ना। RS will be greater than R1 as well as it is greater than R2। लेकिन अगर ये पैरेलल में कनेक्ट हो जाए तो मेरे प्यारे बच्चों जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो R1 और R2 दोनों से छोटा आएगा, और अगर रेजिस्टेंस कम होएगा तो करंट ज्यादा होगा, एनर्जी बचेगी, है ना। यहां पर क्या है, यहां पर ओवरऑल रेजिस्टेंस इतना बढ़ गया है जिसकी वजह से एनर्जी का लॉस बहुत ज्यादा होगा। तो सोचो in series connection of the electrical appliances overall resistance of the circuit increases, overall resistance जो है वो बढ़ जाएगा too much, due to which the current from the power supply will become low. हम सबको पता है कि भाई अगर रेजिस्टेंस बढ़ रहा है तो वो तो करंट का दुश्मन है, रेजिस्टेंस बढ़ा तो बेटा करंट कम हो जाएगा, किसी भी अप्लायंस में प्रॉपर करंट नहीं जाएगा, बहुत ही कम करंट फ्लो होगा, इसलिए बेटा एक भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस बढ़िया से वर्क आपका नहीं करेगा। तो ये सारी कमियां थी सीरीज कॉम्बिनेशन में। और अगर हम लोग बात करें पैरेलल में, तो भाई साहब यही सारी चीजें पैरेलल में खूबियां हैं।
पैरेलल में ये सब चकाचक है। क्या? In parallel circuits if one electrical appliance stops working, अगर एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस ने काम करना बंद कर दिया तो भाई साहब बाकी तो चलते रहेंगे। आप ही सोच लो, आपके घर में अगर एक पंखा खराब होता है तो क्या बाकी सब बंद हो जाता है? नहीं, बाकी तो सब चल रहा है। क्लियर? तो ये इसका बेटा बेनिफिट है कि कोई एक चीज खराब भी हो जाए तो बाकी चलता रहेगा। भाई साहब इसको हम बाद में बनवा लेंगे दो चार दिन में, ये बन जाएगा तो ये भी चलने लगेगा। क्लियर? लेकिन तब तक बाकी चीजें चल रही हैं तो एकदम अर्जेंसी नहीं हो जाएगी कि नहीं भाई साहब बनवाओ अब तुरंत ही, अभी तुरंत बनवाओ। ठीक? In parallel circuits each electrical appliances has its own switch. सबका अपना अपना स्विच होता है, बोलो आपके घर में, है ना? फैन का अलग है, बल्ब का अलग है, एसी का अलग है, कंप्यूटर का अलग है, लैपटॉप के लिए अलग है, चार्जर लगाया तो उसका अलग है। सबके लिए स्विचेस अलग अलग है और वो हमारी डिमांड है, हमें चाहिए भाई ये वाला पंखा चलाना है तो हम सारे क्यों चलाएँ, है ना? तो कहने का मतलब क्या है, which it can be turned on or turned off independently without affecting other appliances. सबका अपना अपना स्विच है, जब जिसको चलाना हो बेटा चलाओ, जिसको ना चलाना हो उसको बंद कर दो। ठीक? In parallel circuits each electrical appliance gets same voltage. क्योंकि पैरेलल में प्यारे बच्चों आपको मैंने बताया था, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है। सारे इंस्ट्रूमेंट्स को दो सेम पॉइंट ए और बी के बीच में मैं जोड़ूँगा। ए और बी के बीच में फैन को जोड़ा, ए और बी के बीच में एसी को जोड़ा, ए और बी के बीच में टीवी को जोड़ा, सबको ए और बी के बीच में जोड़ा, तो सबके लिए पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, इसलिए सभी को 220 वोल्ट मिलेगा। ठीक, ये इसका बेनिफिट है। In parallel connection of the electrical appliances, the overall resistance of the circuit is reduced. Overall resistance reduce हो जाएगा, ओवरऑल रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, क्योंकि पैरेलल का फार्मूला ही ऐसा होता है भाई, one by R is equal to one by R one plus one by R two, है ना। तो अगर आप यहाँ पर वैल्यूज को रखो और रख करके देखना चाहो तो आपको पता चल जाएगा। आप आर वन की जगह जरा रखो टू ओम और are to की जगह रखो फोर ओम, रख करके देखो। जैसे ही आप रखोगे आपको पता चलेगा कि हाँ यार जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आया वो R1 और R2 दोनों से छोटा है। प्यारे बच्चों आओ मैं रख के दिखा दे रहा हूँ। R1 मैंने मान लो रखा 2 ओम और R2 मैंने रखा 4 ओम। जैसे ही आप रखोगे बनेगा 1 by R is equal to one by two plus one by four, four that is ये बनेगा आपका 2 प्लस 1। ठीक, तो 1 बाई are की वैल्यू बेटा आएगी थ्री बाई फोर तो आर की वैल्यू आएगी फोर बाई थ्री, और फोर बाई थ्री जो है बेटा वो वन पॉइंट थ्री थ्री होगा, और वन पॉइंट थ्री थ्री बोलो फोर से भी छोटा है और टू से भी छोटा है, दोनों से छोटा है। इसका मतलब इक्विवेलेंट जो रेजिस्टेंस आएगा वो सबसे छोटा होगा, इसलिए करंट की वैल्यू ज्यादा होगी। करंट ज्यादा होगा, करंट आराम से फ्लो होगा, हर एक जो आपका इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है वो मस्त एकदम चकाचक चलेगा। क्लियर? अब आ जाइए कुछ Questions की बात कर लेते हैं। The lamps in the household circuit are connected in parallel. Lamps को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, क्यों? पहला पॉइंट है this way they require less current. गलत है, ऐसा कुछ नहीं है। If one lamp fails other remain lit, कह रहे हैं कि अगर एक फेल हो जाए तो बाकी चलता रहता, पॉइंट सही लग रहा है। तीसरा, this way they require less power, गलत है, पावर our से कोई मतलब नहीं है भाई साहब। If one lamp fails other also fail, गलत है। इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन कौन सा है हमारा? बी वाला। एक कोई लैंप खराब हो जाएगा बाकी तो चलेंगे, तो ये पैरेलल की खूबी है, इसीलिए हम लोग उसको पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। Using the circuit given below, state which of the following statement is correct. ये सर्किट है, कह रहे हैं इसको चेक करो, ध्यान से देखो और बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट देखो बेटा क्या है, when S1 and S2 are closed, lamp A and B are lit. देखो बेटा ये S1 switch है और यहां पर S2 switch है। I think आपको दिख रहा होगा, है ना, ये आपको दिख रहा होगा। यहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये एक स्विच है, यहां पर स्विच लगा हुआ है और ये स्विच का नाम है S2, S2, ठीक है, ध्यान से देखना बेटा। यहां पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है, करंट जो होता है वो हमेशा उसी रास्ते में जाने की कोशिश करता है जहां पर रेजिस्टेंस बहुत कम हो। जैसे मैं आपको सिखा रहा हूं, देखो ये मान लो एक सेल है और ये एक रेजिस्टेंस है, ये एक सेल है प्लस माइनस, इसका वोल्टेज है, ये एक रेजिस्टेंस है, ठीक। और ये वाला जो पाथ है, ये बी पॉइंट है मान लो, ये ए पॉइंट है, ये वाला जो पाथ है प्यारे बच्चों, ये एक कंडक्टिंग पाथ है। ये ए से बी वाला पाथ कैसा है? It is a conducting path. Conducting path होने का मतलब ये होता है इस पाथ में कोई रेजिस्टेंस नहीं है। तो आप मुझे बताओ, अगर आप करंट होते और आप यहां से सेल से निकलते, यहां से होते हुए जब यहां पहुंचते तो तुमको दो रास्ते दिखाई पड़ते, एक कंडक्टिंग पाथ है और एक ऊपर वाला रेजिस्टेंस वाला। तो तुम बताओ तुम किधर जाते?
बताओ भाई किधर जाते? मैं ऐसे जा रहा हूं, मुझे दो रास्ते दिख रहे हैं, एक इधर है और एक इधर है। इस रास्ते में कोई नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है। इस वाले रास्ते में रेजिस्टेंस है भाई साहब, एक विलन है इसमें, है ना, मूवी भी आ रही है एक विलन <laughs> है ना। तो इस वाले रास्ते में मान लो विलन है, रेजिस्टेंस है, हमारे रास्ते में रुकावट है, तो तुम बताओ किधर जाओगे भाई साहब? इधर ही जाओगे ना। खतरों के खिलाड़ी तो है नहीं हम लोग कि हम उधर जबरदस्ती चले जाएं, हमें क्या दिक्कत है भाई, हम क्यों जाएं उधर, हम इधर जाएंगे। करंट का भी यही नेचर होता है, जबरदस्ती का पंगा कोई लेना चाहता नहीं है, ठीक। तो करंट भी यही चाहता है कि जब करंट यहां से निकलेगा मेरे प्यारे बच्चों, तो पूरा का पूरा करंट इधर से जाएगा बेटा, इधर से होते हुए वापस चला जाएगा। ऊपर वाले में कोई करंट जाएगा ही नहीं, क्यों जाए बवाल लेने वहां पे, ठीक। इसलिए वो कंडक्टिंग पाथ से जाएगा और इस प्रोसेस को शॉर्ट सर्किटिंग भी कहा जाता है, शॉर्टिंग भी कहा जाता है कि शॉर्ट हो गया, ठीक। यहां पर देखो पहले ऑप्शन में कह रहे हैं when switch S1 and S2 are closed, अगर S1 और S2 close करोगे, इसको भी क्लोज करोगे और इसको भी क्लोज करोगे, यहां भी क्लोज हो गया, ठीक। अगर दोनों को क्लोज कर दिया तो बेटा, दोनों को अगर मैंने क्लोज कर दिया तो मैटर ये होगा, देखो ये तो प्लस माइनस है तो यहां से करंट निकलेगा, इधर क्लोज कर दिया अच्छी बात है, इधर से करंट आएगा, और इसको भी अगर क्लोज कर दिया तो फिर करंट इस बल्ब में जाएगा ही नहीं भाई साहब। करंट कहेगा हम क्यों जाएं इसमें बवाल में, भाई इसमें रेजिस्टेंस होगा। अगर बल्ब है तो बेटा कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस जरूर होगा इसमें भी और इसमें भी। तो करंट जब यहां से आएगा ना, उसको दो रास्ते दिखेंगे, एक बल्ब वाला, एक नीचे वाला। नीचे वाला एक सिंपल पाथ है, कंडक्टिंग पाथ है, सारा का सारा करंट भाई साहब नीचे से होता हुआ ऐसे होते हुए ऐसे चला जाएगा, ऐसे होते हुए वापस चला जाएगा। ये ए वाला बल्ब तुम्हारा जलेगा नहीं, ठीक। यहां पर कह रहे हैं when S1 S2 are closed, lamp A and B are lit, गलत है, पहला ऑप्शन गलत है। दूसरा, with S1 open and S2 closed, S1 open S2 close, भाई साहब अगर यही ओपन हो गया, इधर से करंट आया, ये ओपन है, करंट आगे जाएगा ही नहीं, बात खत्म हो गया, ना ए जलेगा ना बी जलेगा, तो ये गलत हो गया। Third option, with S2 open, कह रहे हैं S2 को ओपन कर दो, S1 को क्लोज करो, A and B are lit, मतलब इसको ओपन कर दो, नीचे वाला पाथ खुला है तो नीचे करंट जाएगा नहीं। अब ये बंद है, इधर से करंट आएगा बेटा इसमें से होते हुए, अब क्योंकि नीचे वाला ओपन पाथ है, ओपन पाथ में कभी भी करंट फ्लो नहीं करता, करंट हमेशा क्लोज्ड पाथ में फ्लो करता है बेटा। तो अब उसको नीचे का रास्ता ही नहीं दिखेगा, नहीं जाएगा। तुम ही सोचो ना यार, तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, ठीक, इधर से आओ दो रास्ते हैं, एक रास्ता ये जिसमें थोड़ा रेजिस्टेंस है और दूसरा ऐसा रेजिस्टेंस, ऐसा रास्ता है जिसमें रेजिस्टेंस तो नहीं है <laughs> लेकिन थोड़ा सा आगे चलो 100 मीटर उसका खाई है, और उसके बाद अगर तुम स्पाइडरमैन और कोई हीरो हो तभी उड़ के ऐसे जाओगे, खाई पार करके तभी आगे पहुंचोगे। बताओ जाओगे कि नहीं जाओगे उधर रास्ते? तुम कहोगे नहीं सर भगाओ सर, इधर जान नहीं देना है, थोड़ा मोड़ा रेजिस्टेंस जो होगा सर झेल लेंगे, इधर ही से चले जाते हैं सर। वही काम करंट का है यार, करंट भी बिल्कुल हम लोग की तरह होता है, बिल्कुल एकदम, है ना। तो यहाँ से करंट बेटा निकलेगा, इससे होता हुआ नीचे जाएगा नहीं इस बार, सीधे यहाँ से थोड़ा मोड़ा झेल लेगा, फिर इसमें भी थोड़ा मोड़ा झेल लेगा और इधर से चला जाएगा। ठीक, मतलब क्या हुआ, इस बार ए और बी दोनों जलने वाला है, मतलब सी ऑप्शन मेरे हिसाब से सही है। लेकिन चलो डी भी पढ़ लेते हैं। विद एस वन क्लोज्ड, ये क्लोज है, एस टू ओपन है, lamp A remain lit even if B gets fused. अच्छा भाई साहब, कह रहे हैं कि अगर इसको क्लोज कर दो, इसको ओपन करो तो अच्छी बात है, इधर से करंट आया, इधर बल्ब में होता हुआ इसमें होता हुआ जाएगा। कह रहे हैं कि अगर बी फ्यूज भी हो जाए, कह रहे हैं कि अगर बी फ्यूज भी हो जाए तो भी ए चलता रहेगा। गलत है। क्यों? क्योंकि ए और बी किस कॉम्बिनेशन में है? सीरीज में है। सीरीज में बेटा एक भी चीज फ्यूज हुई, एक भी बल्ब फ्यूज हुआ, भाई साहब सब बंद हो जाएगा। ठीक, इसका मतलब डी भी हमारा गलत है। तो ये एक बढ़िया कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Next, electric power. Electric power क्या होता है भाई? Electric power का मतलब है मेरे प्यारे बच्चों rate of consumption of energy, या नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा rate of doing work is power. कार्य करने की क्षमता को पावर कहते हैं, कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क। ठीक, तो वो तो खैर एनर्जी होता है, लेकिन पावर की अगर हम लोग बात करें तो energy consumed upon time, rate of doing work is called power. ठीक, तो पावर देखो क्या है। When an electric current flows through a conductor, electrical energy is used up and we say that current is doing work. आपसे कहा जा रहा है जब इलेक्ट्रिक सर्किट फ्लो होता है तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो करंट है वो कुछ वर्क कर रहा है। भैया एनर्जी गई तो गई कहां, कुछ ना कुछ वर्क में गई। तो यहाँ पर कह रहे हैं we know that the rate of doing work is called power. ये हमने नाइन्थ में पढ़ा, rate of doing work is called power. ठीक, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आप समझ लो इस चैप्टर में आपको क्या आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि अगर मैं कभी भी आपसे बोलूं पावर, तो पावर का मतलब होता है work done upon time taken, ये आपने नाइन्थ में पढ़ा था। यहाँ पर पावर का मतलब है बेटा energy consumed, energy consumed upon time taken. So power is work upon time और we can say energy upon time. ये दोनों ही हमारे पास फार्मूले हैं, जो अच्छा लगे तुम्हें, जो सूट करे वो यूज कर लेना अकॉर्डिंग टू कंडीशन। ठीक, आ जाओ भाई आगे की बात करते हैं। So electric power is the electrical work done per unit time.
It is the electrical work done. Total work done per unit time is called electric power, and power is equal to work done upon time taken, so P is equal to W by T. ये हमारा पावर है। क्लियर? अच्छा, यूनिट की अगर मैं आपसे बात करूँ, यूनिट की अगर हम लोग बात करें यूनिट ऑफ पावर, तो बेटा ध्यान से देखो, क्योंकि पावर का फॉर्मूला हमारे पास है power is equal to work done upon time या power is equal to energy upon time. तो आप ही बताओ एनर्जी का यूनिट क्या होता है? जूल्स। और टाइम का क्या होता है? सेकंड। तो इसका यूनिट क्या हो गया? Joules per second. Joules per second को ही प्यारे बच्चों वॉट कहा जाता है। हाँ, सुना होगा ना, वॉट लगा देंगे, वो यही है, joule per second. Joule per second को ही वॉट कहा जाता है, और what W A double T, ठीक, आप इसको यूज कर सकते हो। पावर का और भी यूनिट हो सकता है बेटा, जैसे वन किलोवाट, तो वन किलोवाट थोड़ा बड़ा यूनिट है, एक हजार वॉट, ठीक। वन मेगावाट, मेगा मतलब होता है टेन की power six watt. One horse power is seven forty six watt. One horse power is seven forty six watt. लिख लेना भाई साहब, है ना। फिर आया भाई डिफाइन करो what is one watt. तो बेटा अगर पावर है, अगर पावर है energy consumed upon time taken, energy consumed upon time taken, तो आप भी कहोगे सर अगर एनर्जी हो वन जूल की और कंज्यूम हो जाए सर एक सेकंड में, तो पावर कितना होगा? One watt. So if one joule of electrical energy is consumed in one second, then the power of the device will be one watt. Clear? Formula for calculating electric power. आज ये Electric power का हम लोग फार्मूला देखते हैं। तो प्यारे बच्चों, power is equal to energy consumed upon time taken, या हम कह सकते हैं work done per unit time. As we know, as we know electric potential, अगर आपसे बात किया जाए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का, तो बेटा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो कि V के बराबर होता है, क्या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का बेसिक फॉर्मूला है W by Q? V बराबर W by Q, yes sir. तो W का फॉर्मूला क्या हो गया यहां से? QV। इसको इक्वेशन वन मानो, इसको इक्वेशन टू मानो। टोटल वर्क डन कितना है? चार्ज मल्टीप्लाइड बाई पोटेंशियल। और अगर इसी को मैं उठाकर यहां पे रख दूं From equation 1. So we can write power is equal to work upon time, और वर्क की वैल्यू है QV by T, तो पावर आपका बन जाएगा, देखो Q by T, charge upon time. क्या होता है चार्ज अपॉन टाइम? सोचो भाई, charge upon time is current. Current is defined as rate of flow of charge, यानी I is equal to Q by T, तो ये बनेगा I और ये बनेगा V। तो पावर का एक बढ़िया खूबसूरत सा फॉर्मूला आ गया, P बराबर VI, voltage into current. तो आप इसको अपनी कॉपी पर लिख सकते हो, power is equal to voltage या पोटेंशियल मल्टीप्लाइड बाय करंट। लिख लो भाई साहब, power is equal to voltage multiplied by current. अच्छा, अगली चीज देखो, अगर यहीं पर ओम्स लॉ यूज कर लें तो क्योंकि P बराबर VI है और V की जगह according to Ohm's law we can write IR, तो बेटा ये बनेगा I square R। तो पावर का एक फार्मूला हो गया P बराबर I square R। इसको भी बॉक्स बना करके हम लिखेंगे, ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ठीक, नेक्स्ट देखो, अगर मैं फिर से ओम्स लॉ यूज करूँ और P बराबर I की जगह, I की जगह बेटा V by R लिख सकते हैं कि नहीं, अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ। जैसे ही आप लिखोगे पावर का एक नया फार्मूला आएगा, P बराबर V square upon R, P बराबर V square upon R। तो ये भी एक फार्मूला हो गया पावर का। ठीक, तो P बराबर VI, P बराबर I square R, P बराबर V square upon R, these are the formula of power. ठीक, तो पावर को आप लोग बेटा लिख सकते हैं P बराबर VI, P बराबर I square R और P बराबर V square by R। Clear है? I think आप लोगों को ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। पावर के हमारे पास यही तीन फार्मूले हैं, बस इसको आप सिंपली अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट, अब इस पर बेस्ड कुछ एक Questions पर आते हैं, आ जाइए न्यूमेरिकल देखते हैं। What will be the current drawn by an electric bulb of 40 watt when it is connected to a source of 220 volt? Power है बेटा 40 वॉट और वोल्टेज है 220 वोल्ट। हमसे कह रहे हैं करंट बता दो, सिंपल है, P बराबर VI, सो I बराबर P upon V, तो पावर है 40, वोल्टेज है 220, तो चार बटे बाईस यानी दो बटे ग्यारह एम्पियर। बाकी इसको आप अपना डिवाइड कर लेना तो टू अपॉन इलेवन एम्पियर आपका आंसर आ जाएगा। Next, electric bulb is rated 220 volt 100 watt when it is operated on 110 volt, 110 volt पे अगर काम कराएं then power consumed will be, this is very important question, important question. हमसे कह रहे हैं जब वोल्टेज 220 है, पावर 100 है, तो जरा बताओ जब वोल्टेज 110 होगा तब पावर क्या होगा। अच्छा सर, अगर V की वैल्यू है सर 220 वोल्ट, तो सर पावर था 100 वाट। ये तो सर बड़ा आसान है, करंट की वैल्यू निकालेंगे, P बराबर VI, तो I बराबर P upon V, यानी कि 100 अपॉन 220 वोल्ट सर, इतने एम्पियर का करंट हो गया। और सर इसी को हम लोग यूज कर लेंगे फिर से, क्योंकि इस बार वोल्टेज हमें गिवन है, करंट हमने निकाल लिया, पावर हम निकाल देंगे। P बराबर V dash I dash, भाई V dash कितना 110 वोल्ट, और करंट सर हमने निकाल लिया है 100 अपॉन 220, कैंसिल किया सर 2 आया, 100 बटे 2 50 वॉट। सर आंसर दिख गया सी ऑप्शन। गलत है, रॉन्ग रॉन्ग। क्या गड़बड़ हो गया? मैथमेटिक्स के हिसाब से तो बिल्कुल सही है, आप चेक कर लो 4 बार। मैथ्स और फिजिक्स में देखो यार यही अंतर है, मैथ्स के हिसाब से सही है, फॉर्मूला लगाया, फॉर्मूला लगा दिया भैया आ गया। फिजिक्स के हिसाब से गलत है, कॉन्सेप्ट गलत हो गया बेटा। क्या कॉन्सेप्ट गलत हो गया? कह रहे हैं इलेक्ट्रिक बल्ब है जिसको 220 वोल्ट पर जब चलाते थे तो 100 वाट उसका पावर था, अगर मैं उसको 110 वोल्ट पे चलाऊंगा तो वो पावर क्या होगा? तुमने मैथ्स लगाया, तुमने बोला P बराबर VI लगा के सर पहले करंट निकाल लेंगे और उस करंट को यहां पे रख देंगे। बेटा क्या जो करंट इस केस में है क्या वही करंट यहां पर है? नहीं है भाई। क्यों नहीं है बेटा? अगर वोल्टेज 220 है तो कुछ करंट होगा, और अगर वोल्टेज आधा कर दें तो बोलो करंट भी आधा हो जाएगा। अगर 220 वोल्ट है तो करंट I है, और अगर 110 वोल्ट है तो बोलो करंट I by two होना चाहिए।
या तो तुम यहां इतना दिमाग लगाओ आई बाई टू करो और उसको यहां यूज करो, ठीक। उससे अच्छा आप दूसरा कॉन्सेप्ट लगाओ। आप बोलो सर मैं यहां पर निकालूंगा पहले रेजिस्टेंस, तो बेटा फॉर्मूला वो वाला मत यूज करो, ये वाला यूज करो। इसीलिए भाई साहब तीन तीन फार्मूला है। सोच पर क्या यूज करना है, तो बेटा यहां पर आप लगाओ कि भैया पावर था 100 वॉट, वोल्टेज था 220 वोल्ट, उसका भी करो स्क्वायर और यहां निकालो रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू भाई साहब आएगी 220 का स्क्वायर बटे 100, ये रेजिस्टेंस आएगा, ठीक। और इस रेजिस्टेंस को मैं अगली बार यूज करने वाला हूं, P बराबर V square upon R में फिर से। इस बार जो रेजिस्टेंस यहां है वही रेजिस्टेंस यहां होगा। क्यों? क्योंकि बेटा बल्ब तो वही है, बल्ब चेंज नहीं हुआ, और अगर बल्ब चेंज नहीं तो उसका रेजिस्टेंस भी चेंज नहीं है। पावर हमें निकालना है, वोल्टेज अब हो गया बेटा 110, तो 110 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस था 220 का स्क्वायर अपॉन 100, तो वो 100 जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये बनने वाला है 110 इंटू 110, 220 इंटू 220 मल्टीप्लाइड बाई 100। ये, ये, ये टू टू आएगा, 100 by 4, 25 watt. Yes, D option is correct. लेकिन ये क्वेश्चन अगर आ जाए तो ज्यादातर बच्चे इसका आंसर 50 लगाएंगे, और मैं आपको बता रहा हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है और आगे फिर से पूछा जा सकता है। क्लियर? आ जाइए अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। Formula for calculating the electrical energy. मेरे प्यारे बच्चों, अगर इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकालनी है तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है, पावर बराबर एनर्जी अपॉन टाइम, तो एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम। एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम, क्योंकि पावर बराबर क्या था, energy into time. Cross multiply करो तो एनर्जी बराबर power multiplied by time. Values रख दो, आ गया पावर इंटू टाइम। क्लियर? तो देखो यहां पर लिखा हुआ है the electrical energy consumed by electrical appliances is given by the product of its power rating and time. जो भी पावर हो उसका, जो भी टाइम हो, दोनों का प्रोडक्ट कहलाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। पावर जो आपका है ये वॉट में हो सकता है, टाइम आपका है वो सेकंड में हो सकता है, वॉट इंटू सेकंड इसका यूनिट हो सकता है, और वॉट इंटू सेकंड बेटा जूल भी होता है, तो एनर्जी का यूनिट तो वैसे भी हम लोग को पता है जूल होता है। क्लियर? और भी इसके कुछ यूनिट्स हो सकते हैं, और भी इसके यूनिट्स हो सकते हैं। अगर मैं कमर्शियल यूनिट की बात करूं, क्योंकि एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम है, तो पावर का यूनिट वॉट की जगह अगर बड़ा यूनिट ले लें तो वो होगा किलोवाट। टाइम का अगर बड़ा यूनिट ले लें तो सेकंड की जगह हम ले लेंगे आवर्स।
ठीक, आर। तो कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब if power is taken in kilowatt and time is taken in hour, then we have commercial unit of energy and that commercial unit of energy is kilowatt hour. Commercial unit of energy is kilowatt hour. और मेरे प्यारे बच्चों, अगर 1 किलोवाट आवर की मैं बात करूँ तो that is 1 kilowatt multiplied by 1 hour. और 1 किलोवाट में बोलो 1000 वॉट होते हैं, एक आवर में 60 मिनट और हर एक मिनट में 60 सेकेंड होता है, तो ये बनेगा 60 इंटू 60 सेकेंड्स। तो मेरे प्यारे बच्चों ये ओवर आएगा, ये ओवरऑल आएगा 10 की पावर 3 और ये बन जाएगा मल्टीप्लाई होकर 3600 वॉट सेकेंड को जूल भी कहा जाता है, आप लोगों को पता है। तो ये बनेगा 3.6 इंटू 10 की power 6 joules which is equal to 1 kilowatt hour. 1 kilowatt hour ये बन जाएगा। क्लियर है? I think आप लोगों को चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। 1 kilowatt hour is equal to 3.6 into 10 की पावर 6 जूल्स। ये हो गया बेटा कमर्शियल यूनिट और इसी को 1 यूनिट कहा जाता है। It is known as 1 unit. आप लोगों ने सुना होगा कि भैया इस महीने 100 यूनिट का बिल आया, 200 यूनिट का बिल आया, 500 यूनिट का बिल आया। तो यूनिट क्या है? That unit is kilowatt hour. आप लोगों को पता है कई गवर्नमेंट्स 200 यूनिट, 250 यूनिट फ्री दे रही हैं, तो वो यूनिट यही है kilowatt hour, which is known as commercial unit of energy. Clear? I think आप समझ गए होंगे, फॉर्मूला भी आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन देखो अब इस पर बेस्ड। क्वेश्चन हमसे कहता है radio set of 60 watt runs for 50 hours, how much electrical energy is consumed. तो भैया एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम। प्यारे बच्चों पावर कितना है 60 वॉट और टाइम कितना है 50 आवर्स। तो क्या ये 3000 वॉट आवर होगा? क्या ये 3000 वॉट आवर होगा? और अगर मैं इसको कन्वर्ट कर लूँ 1000 से डिवाइड कर दूं तो बेटा ये बन जाएगा किलोवाट आवर, यानी कि this will become 3 kilowatt hour. तो कितना एनर्जी कंज्यूम्ड होगा? 3 kilowatt hour. Next question, current of 4 ampere flows through a 12 volt car headlight for 10 minutes. How much energy transfer occurs during this time? कितना एनर्जी का ट्रांसफर हुआ? तो प्यारे बच्चों, करंट पता है, वोल्टेज पता है, तो क्या हमें पावर पता है? P बराबर VI होता है भाई, 12 वोल्ट और 4 एम्पियर, तो क्या ये 48 वॉट हो गया? और टाइम हमें क्वेश्चन में गिवन है 10 मिनट। 10 मिनट में अगर मैं 60 का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो प्यारे बच्चों बन जाएगा 600 सेकेंड। और यहां से आप निकाल सकते हो एनर्जी, क्योंकि एनर्जी का फॉर्मूला होता है power multiplied by time. Power है 48 और टाइम है हमारा 600, तो ये कितना आ जाएगा? 28800 joules. This will be the energy consumed. आपका मन है 1000 से डिवाइड कर लो, सेम आंसर किलो जूल में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपका मन था आप यहां मिनट में 60 का डिवाइड कर लेते तो ये कन्वर्ट हो जाता आवर्स में, यहां 1000 डिवाइड कर लेते तो ये कन्वर्ट हो जाता किलोवाट में, तब तुम्हारा आंसर आ जाता किलोवाट आवर में। ये आपके ऊपर है, आपको कैसे सॉल्व करना है, that is your call. Next question, calculate the energy transferred by 5 ampere current flowing through resistor of 2 ohms for 30 minutes. Current की वैल्यू है प्यारे बच्चों 5 एम्पियर का, 5 एम्पियर। रेजिस्टेंस की वैल्यू है 2 ओम्स और टाइम है 30 मिनट्स। इनको यूज करके पहले पावर निकालो, तो P बराबर I square R। I square मतलब 5 का स्क्वायर 25 इंटू रेजिस्टेंस is 2, तो ये बनेगा 50 वॉट। भाई पावर है तो पावर का यूनिट क्या होएगा? 50 वॉट। 5 का square 25 multiplied by 2, so that will be 50 watt. Time हमें गिवन है 30 मिनट्स, तो क्यों ना इसको मैं, अगर मैं किलोवाट आवर में निकालना चाहता हूं तो मैं इसको 60 से डिवाइड कर लूं, ये आपका आवर्स में आ जाएगा, that will be 1 by two hour, है ना। और अगर आपसे यहां पर आपको एनर्जी निकालनी है तो that will be power into time. Power है बेटा 50 वॉट, उसको भी 1000 से डिवाइड कर लो तो आ जाएगा किलोवाट में, और मल्टीप्लाइड कर दो 1 बाई टू से तो यूनिट हो जाएगी किलोवाट आवर।
तो ये एनर्जी कंज्यूम्ड हमारे पास आ गया one by forty kilowatt hour. Joules में निकालना है तो भाई 3.6 इंटू टेन की पावर 6 से मल्टीप्लाई कर दो, आपके ऊपर है। Next, a refrigerator having a power rating of 350 watt operates for 10 hours a day. एक दिन में 10 घंटे ऑपरेट होता है। Calculate the cost of electrical energy to operate it for a month of 30 days. 30 दिन का महीना है और एक यूनिट का रेट है 3.4 रुपीस। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहले तो यूनिट निकालो, पहले तो किलोवाट आवर निकालो, टोटल कितना है, ठीक। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं निकाल रहा हूं total energy consumed per day. पहले एक दिन में मैं निकाल रहा हूं। सोचो भाई, रेफ्रिजरेटर है जिसका पावर है 350 वॉट, तो बोलो एनर्जी का फॉर्मूला होगा पावर इंटू टाइम। पावर है 350 वॉट और कितने घंटे चलता है? 10 घंटे। ये वॉट में है और ये आपका आवर्स में है, ठीक है। So that will be 3500 watt watt hours. लेकिन अगर आप किलोवाट आवर में कन्वर्ट करना है तो आप सबको पता है भाई 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। जब आप इसको 1000 से डिवाइड करोगे बेटा बनेगा 3.5 किलोवाट आवर। एक दिन में, एक दिन में 3.5 किलोवाट आवर का कंजम्पशन है। So total energy consumed in whole month, पूरे महीने में कितना एनर्जी कंज्यूम हुआ? तो पता चला कि सर 3.5 किलोवाट आवर तो एक दिन में कंज्यूम होता था और उस महीने में ऐसे कितने दिन थे? 30 दिन। तो बेटा 30 से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे आएगा 105 किलोवाट आवर्स। मतलब पूरे महीने में 105 यूनिट, 105 किलोवाट आवर आपने यूज कर लिया है। और अब यहां पे हमें निकालना है बिजली का बिल। देखो rate of energy is 3.4 rupees per kilowatt hour. So total cost देखो 3.4 पर किलोवाट आवर, एक किलोवाट आवर के लिए बेटा 3.4 रुपीस है, तो आप मुझे बताओ 105 किलोवाट के लिए कितना होगा? 105 मल्टीप्लाइड बाई 3.4। इसको आपको केवल मल्टीप्लाई करना है, जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे आपका कॉस्ट निकलकर आ जाएगा। तो आइए मैं आपको एक बार इसको मल्टीप्लाई करके मैं दिखाई दे रहा हूं। कैलकुलेटर हम लोग ओपन कर लेते हैं। 105 मल्टीप्लाइड बाई 3.4, जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे बेटा ये आएगा 357। तो 357 ये आ गया हमारा बिजली का बिल। I think आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखो, bulb is rated 200 volt 100 watt, what is the resistance? पहले तो बताओ रेजिस्टेंस कितना है। तो भैया सिंपल है, पावर है 100 वॉट, वोल्टेज है बेटा 200 वोल्ट, रेजिस्टेंस पूछ रहे हैं, P बराबर V square upon R, तो आप ही बता दो R बराबर V square P आएगा। V square का मतलब हो गया 200 इंटू 200 डिवाइडेड बाई पावर जो कि है 100 वाट, जीरो कैंसिल होगा तो रेजिस्टेंस की वैल्यू बेटा आ जाएगी 400 ओम्स, 400 ओम का रेजिस्टेंस। कह रहे हैं 5 such bulbs burn for 4 hours, ऐसे 5 बल्ब्स हैं 4 घंटे जलते हैं। What is the electrical energy consumed, कितनी एनर्जी कंज्यूम होएगी भाई? अच्छा, एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम। एक बल्ब का पावर कितना है? 100 वाट, और ऐसे कितने बल्ब है? 5। कितने बल्ब हैं? 5। तो 100 इंटू 5 तो पावर हो गया। और कितनी देर यूज करते हो आप? 4 आवर्स, ठीक। इसमें भी अगर मैं 1000 का डिवाइड कर लूं तो बोलो ये आ जाएगा kilowatt hours, kilowatt hours. 0 0 cancel, 5 से कैंसिल किया 2 आया और उसको कैंसिल किया, ओवरऑल ये 2 किलोवाट आवर आ गया। टोटल एनर्जी प्यारे बच्चों 2 किलोवाट आवर का कंज्यूम हुआ है और कॉस्ट है 4.6 रुपीस पर यूनिट। तो टोटल कॉस्ट बता दो आप, एक यूनिट का है 4.6 रुपीस एक यूनिट का, तो 2 यूनिट का भाई साहब कितना होगा? मल्टीप्लाई करो, जैसे आप मल्टीप्लाई करोगे ये आपका कितना आ जाएगा, that will be 9.2।
कितना आएगा? 9.2 रुपीस। आई थिंक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस चैप्टर में मैंने काफी सारे आपको न्यूमेरिकल्स भी कराए हैं बीच-बीच में एग्जांपल्स के तौर पर। फिर अभी और भी जितने Questions आएंगे और भी जो थोड़ा बड़ा कॉन्सेप्ट है उस पर भी रिलेटेड हम लोग लेक्चर बनाएंगे और बहुत जल्दी ये लेक्चर, ये चैप्टर आपका कंप्लीट होने वाला है। आप सभी प्यारे प्यारे स्टूडेंट से ये मेरा अपील है कि आप लोग इस लेक्चर को पूरा देखें शुरू से आखिरी तक। कोई चीज मिस हो गई है तो पिछले वाले लेक्चर में भी आप उसको जाकर के देखो, ठीक। सारे कॉन्सेप्ट्स को कंप्लीट करो, Questions को अटेम्प्ट करो, NCERT के पीछे वाले जितने Questions एक्सरसाइज के हैं वो सारे Questions को अटेम्प्ट करो, है ना। बहुत जल्दी अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ आएंगे, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।